हेलो दोस्तों, मैं हूँ यश और आप देख रहे हैं talenthunt. तो क्या आप भी तीस पचपन amplifier की अपनी modification करना चाहते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है फ्रेंड्स। मैंने इस बोर्ड की ऐसी modification की है, आपको किसी और चैनल पे नहीं मिलेगी। तो ये बोर्ड ऐसे था फ्रेंड्स, तो मैंने इसको बेस ट्रिबल अलग करके इनका भी चैनल मैंने डिवाइड कर दिया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो नॉर्मल तो ऐसे बोर्ड होते हैं, मैंने इसको मॉडिफाई किया हुआ है। इसमें क्या-क्या किया हुआ है वो मैं इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहें। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा देना। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर लगा दिया है, दो एम्पेयर का ही है फ्रेंड्स ये, क्योंकि सौ वाट के लिए दो एम्पेयर का बतेरा है। आप यहाँ पे टेन एम्पेयर तक का ब्रिज रेक्टिफायर लगा सकते हैं। ये डायोड मैंने हटा दिए थे क्योंकि इसमें शॉर्ट हो गए थे, तो यहाँ पे डायोड भी रहने दे सकते हैं। बाकी अगर आप ब्रिज रेक्टिफायर लगाएं तो वो और बेटर रहेगा, क्योंकि ये जल्दी जलता नहीं है और ये शॉर्ट भी नहीं होता है जल्दी। और पचास वोल्ट सैंतालीस सौ एफ के यहाँ पे कैपेसिटर लगा दिए, तो अब ये बोर्ड चलेगा तीस जीरो तीस पे आराम से। पाँच एम्पेयर आप कॉपर का जो ट्रांसफार्मर होता है उसको दीजिए और अच्छे से इसे पावर मिल जाएगी, तो ये बढ़िया वाटेज भी निकालेगा। और अगर आपको ट्रांसफार्मर फ्रेंड्स वही रहने देते हैं ना तो कोई फ़ायदा नहीं है इसको मॉडिफाई करने का, आप वैसा ही रहने दें जैसा है। तो सबसे पहले तो आपको अगर अपनी वाटेज बढ़ानी है ना तो ट्रांसफार्मर को अपना चेंज कर दो, तीस जीरो तीस पाँच एम्पेयर कर लो, उसके बाद ही आपको सौ डेढ़ सौ वाट एक चैनल पे आउटपुट मिल जाएगी। और फ्रेंड्स वोल्टेज बढ़ेगी तो आपको कैपेसिटर चेंज करने पड़ेंगे, ये तो नॉर्मल सी बात है ही। तो इससे कोई वाटेज नहीं बढ़ेगी, आगे भी आपको काम करना पड़ेगा जो कि ड्राइवर बोर्ड में है। और ये भी कोई ज़्यादा बड़ा काम नहीं है फ्रेंड्स। यहाँ पे लगा देते हैं हम ड्राइवर transistor, जैसे यहाँ पे हम बी डी एक सौ चालीस उनतालीस लगाते थे, तो इसमें सेम उल्टा है। देखिए यहाँ पे ये सीधा लगा है लेकिन यहाँ उल्टा लगाना है, क्योंकि इनकी बेस कलेक्टर इमीटर पिंस उल्टी होती है। तो जहाँ पे सीधा लगा होता है वहाँ पे ये वाला उल्टा लगाना है, तो उल्टा लगेगा कौन सा, टी आई पी बयालीस सी, और टी आई पी इकतालीस सी सीधा लगेगा। और मैं नीचे से एक बार दिखा दूं आपको। तो फ्रेंड्स ये जो लाइन देख रहे हैं आप प्रिंटिंग की, ये वाली प्लस होती है, और ये जो लाइन देख रहे हैं ये वाली माइनस होती है, ये साइड में, ये साइड प्लस होती है। प्लस साइड लगेगा जो ड्राइवर transistor वो है टी आई पी इकतालीस सी, और माइनस साइड लगेगा टी आई पी बयालीस सी। और अगर ये लगा लेते हैं ना आप, तो उसके बाद एक तो आपके बार बार फूकेंगे नहीं, इसकी जो वोल्टेज रेटिंग होती है ना फ्रेंड्स चलने की, वो ज़्यादा हाई रहती है, तो ज़्यादा वोल्टेज पे भी ये वर्क आराम से कर जाते हैं। पैंसठ वाट का सिर्फ एक transistor है ये।
तो और इसमें ये एक कैपेसिटर बदलना है आपको, ये पचास वोल्ट या सौ वोल्ट सौ वोल्ट ही लगाएँ आप इसको, क्योंकि ये यहाँ पे ज़्यादा वोल्टेज बनती है। अगर आपकी सप्लाई में अगर पैंतालीस वोल्ट बन रही है ना तो यहाँ पे उससे ज़्यादा बनेगी जब स्पीकर चलता है, क्योंकि ये बूस्टर है। यहाँ पे देखिए ये ऐसा सेगमेंट होता है फ्रेंड्स, ये आउटपुट की वोल्टेज से एसी वोल्टेज लेके डबल वोल्टेज बनाता है। तो यहाँ पे सौ वोल्ट रखें और सैंतालीस यूएफ का तो यहाँ पे लगा रहता है, तो यूएफ को चेंज ना करें। और ये सारे कैपेसिटर वैसे ही रहने दें क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा वोल्टेज आएगी नहीं। ये 12 वोल्ट जीनर डायोड लगाया तो 12 वोल्ट से ऊपर यहाँ पे जाएगी नहीं, तो 25 वोल्ट रहने दें, यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं है। और ये वाला तो 12 वोल्ट के लिए ही बना रहता है, तो 25 वोल्ट यहाँ पे भी चल जाएगा। तो अब ये जो बोर्ड बन गया है ना फ्रेंड्स, ये सिक्स पेयर या फाइव पेयर मतलब 500 वाट के लिए बन गया है। फाइव पेयर आप इस पर लगाओ, कोई सा भी transistor लगा लो वो ही चला देगा। सारे पॉजिटिव साइड के होने चाहिए, जैसे कि बावन सौ, तीस पचपन या एन जे डब्ल्यू के कोई दूसरे भी। तो अगर आप ये सबसे बड़ी गलती करते हैं फ्रेंड्स, अगर आप वोल्टेज बढ़ा रहे हैं ना ट्रांसफार्मर की, तो ये तीस पचपन का जो transistor देख रहे हैं तो ये बिल्कुल नहीं लगाना है। ओरिजिनल तो आपको मिलेगा नहीं, ओरिजिनल मिल भी गया तो फिर वो लगा लेना, कोई दिक्कत नहीं है। ओरिजिनल वैसे मिलेगा नहीं फ्रेंड्स, तो इसको लगाना ही नहीं है, नहीं तो जल जाएंगे बिल्कुल, तुरंत ही जल जाएंगे थोड़ी सी आवाज़ खोलते ही। तो उसकी जगह आप ये लगा सकते हैं, एक ये पेयर दिखा रहा हूँ मैं, ये वाला लगेगा, ये पॉजिटिव साइड का है, सी वाला, तो इसका नंबर आप नोट कर सकते हैं, या फिर बावन सौ लगा लो, वो और बेस्ट है फ्रेंड्स। और एन जे डब्ल्यू उससे भी ज़्यादा वाटेज निकालता है, डेढ़ सौ वाट प्योर निकाल के देगा एन जे डब्ल्यू का, अगर आपने इसमें transistor लगा दिया तो। तो वीडियो में अगर कुछ कमी रह गई हो तो फ्रेंड्स कमेंट करना, और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अब यहीं तक थी वीडियो, इसकी टेस्टिंग वगैरह जो भी है ना वो नेक्स्ट वीडियो में आएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।